हरियाना में कोविड-19 वेक्सीन रोल आउट के पहले चरण के सफल क्रियानवेन के बाद अब दूसरे चरण के शुरुआ तीन फरवरी से होगी दूसरे चरण में विबिन विभागों के फ्रंट लाइन वरकर्स को टीका लगाया जाएगा इसके लिए ऐसे सभी वरकर्स का साथ फरवरी तक कोविन पोर्टल पर पंजी करण किया जाएगा यह निर्णे आज यहां हरियाना के मुख्य सचिव विजय वर्धन की अधिक्षता में वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से हुई स्टेट स्टेरिंग कमेटी और स्टेट टास्क फॉर्स कमेटी की तीसरी बैठक में लिया गया बैठक में मंडल आयुक्तों, जिला उपायुक्तों, पुलिस अधिक्षकों, जेल अधिक्षक, जिला विकास वपन चायत अधिकारियों, नगर आयुक्तों, होम गार्ड इंचार्जों, मेडिकल कॉलेज के निदेशकों और सी एमों ने हिस्सा लिया हर्याना के मुख्य सचेव विजय वर्धन ने सभी संबंदित अधिकारियों को निदेश दिये कि जिला उपायुक्त कोविड-19 वैक्सीन रोल आउट के दूसरे चरण के सफलता पूर्वक क्रियानवेन के लिए विबिन्न विभागों के साथ समन्वे स्थापित करने में फ्रेंट लाइन वर्कर्स की श्रेडि में आते हैं वे टीका लगवा करें थारन प्रस्तुत कराने लोगोंको वैक्सीन लगवाने के लिए प्रेईर्वास्च करिण करवा सकते हैं बैठेक में स्वास्तेवं परिवार कल्यान विभाक के अतिरिक्त मुख्य सचीव राजीव अरोडा ने बताया कि COVID-19 वैक्सीन रोल आउट के पहले चरण में हरियाना देश में शीर्षतीन राज्यों में शामिल है हरियाना में लगबग 125,000 हेल्थ केर वरकर्स को टीका लगाया गया है इसी प्रकार अब दूसरे चरण की भी सभी तैयारिया पूर्ण कर ली गई है और पहले चरण की तरज पर ही सभी आवश्चक दिशा निर्देशों की अनुपालना करते हुए इस चरण में ठीका करन किया जाएगा उन्होंने कहा कि वेक्सीन के साथ साथ अभी भी कोरोना महामारी के प्रसार को रोकने के लिए जारी दिशा निर्देशों की सकती से पालना सुनिश्टित की जाए इसके अलावा कोविट सेंपलिंग को भी पूर्व की भाती जारी रखा जाए चन्डिगर से समाध आता सोरव शर्मा की रिपोर्ट गराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज